ढूमेटल खेदने वक्त किन चीज़ों का ध्यान रखना आज की वीडियो में पहीं सब बात करेंगे नबохताथ दोस्तों स्वाकते आप तब याँ साथ जीत मेशिन टूलस में दोस्तों आज गरी आप सबस्ते हगें लिए रहा बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आप सब को पता चल जाए कि रॉमटर लेने वर क्या क्या चीज़ों को ध्यान रखना है ताकि आपके दोका दड़ी ना हो तो यह वीडियो बहुत जाज़ा जरूरी है इसको आपको पूरा देखना है वीडियो को इसमें हम आपको साथ यह है तो तो कोई दिकत नहीं है पर यह ना हो कि वो रेट बहुत जादा होँ और आपको नुक्सान ही हो जयाए उससे तो उस बंदे से जेंड़े कोई फाइदा जिसके बहुत ज्यादा रेट है हां वो बंदा क्वालिटी सभी दे रहा है और वह रेट के साब से मैच भी क सेटें ले लो, बिल्कुद दोसों तीनवर रवरी ले लो उसका तो फिर नुकसां ही है वह तो चलेंगी ही नहीं वैसे शीट के बाद नहीं होती है बस रेट जाइद होना चाहिए वैसे रेट जो अगर जनुर्वन बंदे होते हैं वो इनके रेट सही होते हैं इस लिए आप उन लोग के पाज़ आई जो पुराने हैं दूसरी चीज है कि क्वालिटी अच्छी होना चीए देखे ले करके चाहिए आपने सस्ती ले भी लेगी वहां जाके तूट जाए वह खड़े पड़े हो शीटों में जब आप काटो तो रिजेक्टिट शीट हो वह तो ऐसा फायदा है कि इसलिए आपको इस नोलेज होनी चाहिए आपको पकड़ करके उसको पता चल जाएगा कि वह क काम हो जाता है क्योंकि वह जो रिजेक्ट हो जाती है ना शीट वह भी बेच देते हैं कि लोग कई पैसे फ्रॉड चल रहे हैं तो आइसलिए बहुत ज़रूरी है आपको पता हो जाएगा उतना कि फ्रॉड कम हो जाएंगे तो आप ध्याना के क्वालिटी हमेश्चा अच् है कि इसमें इतने जोड़े बन पाएंगे या निकलेंगे बीस निकलेंगे जो भी आपको कमिट किया रहा है वह आप खुद भी उसको देखिए यह नहीं क्या इसने बोल दिया और आपने ले लिया आप वह शीट को खुद देख लीजिए कि उस चीट में आपको लग रहा विश्वास करना यह किसी भी भी नहीं करने आपको चीज आप खुद चेक करिए कि उसमें निकल सकते हैं तो लीजिए ऐसे फ्रॉड तब ही हो जाते हैं कि लोगों पता ही नहीं है वो बस विश्वास कर लिए वहां जाकर के धोका हो रहा है यह चीज़ों आपको ध्यान र बनेंगे जैसे उसके अंदर लेडिस के बनेंगे बच्चे के बनेंगे जैंट के बनेंगे यह बहुत बड़ा फ्रॉड है क्योंकि लोगों ने आपनों कहा दिया आपको 20 जोड़े बन जाएंगे अब 20 जोड़े वो आप वहां जाकर देखें और आप जैंट समझ रहे हो किड्स कहा रहा हो फिर वधाक मैंने तो बच्चे का बॉला था यहां बहुत दिक्कत जाती है इसलिए आपको यह चिजह बहुत खेर कर दें नहीं कि भीया यह आप कीड Charge हो जैंट कर रहे हो कौन सा कहरे रहे हो और ठरा जोड़ा इस से आपको पूरा मा पिंद ऑशूर सा कि यह कुछ का बनेगा है जोड़ा जो आप 20 जोड़ा कह रहे हो कौन सा लेड़े जैंट बच्चा किसका बनेगा यह पूछना जुरूरी है पांच वी चीज़ और जो द्यहनक नहीं कि कि कितने नंबर का बनेगा यह भी चीज़ बहुत जुरूरी होते जैसे जैन्ड का एक छोटा सा 5 नंबर का भी वैर आता है जैंड का दस भी आता है लेडी में चार भी आता है आठ भी आता बच्चे में छोटा सा छोटा पांच नंबर बिकुल छोटा भी आता है और बड़ा पांच भी आता है ये स्लिए फराउड होते हैं आपको हर चीज पहले तो खुद पता हो नीचे कि डाइड़ कौन साइज की आती है आपको डाइज का एक बार पता होना चाहिए कि डाइज म में कितने सा जाते हैं अगर आप कोई चीज़े पता हैं तो बढ़ी है फिर आप वो डाई अगर आपको है तो वो लेकर चले जाईए तो पहले आप मशीन और डाईया खरीद लीज़ेगा वह डाई आप वहाँ जाकर चेक कर लिज़े ये शीटों में बन रही है तो बस ठीक ह है ऐसा विश्वास किसी पर आखे बन करें नहीं करना है खुद चेक कर लिए आप उसको पहले चीज़ देखिए कि उसके अंदर कितने जोड़े बन पा रहे हैं उसको चेक कर लिज़े कितने नंबर के बन रहे हैं कौन से बन रहे हैं लेडी बच्चे की जैए चीज़े आगि चपल मोड कर दिखे आँ तो उससे पहले तो आपको शीट को मोड के देखना है शीट मोड के कितनी लचक बन रहे हैं सिल्वट है तो नहीं आ रही है मूड तो नहीं क्राक्स तो नहीं आरे हैं अगर नहीं आरह तो अच्छीज़े बहुत हाड़ लेतें बहुत में मुलायम हो और जो चले भी साही यह चीज़ देखना है मोड करके देखना है वो क्वालिटी कैसी है बाकि आपको रेट्स जो ज्यादा होते हैं जैसे 800-800 वो शीट सुट ठीक होती है और 200-300 रुपे वहले बिकार होती है जर्नली तो आपको वह से भी आडिया हो जाएगा मोड करके जरूर देखना है आपको आज से साथ भी चीज़ है कि आपको जो भी माल लेना है वो मैनिफेक्चर से लेना है देखिए बिना मैनिफेक्चरिंग वाले बंदों से दुकान दार सो ट्रेडरों से आपको माल लोगे वो महंगा पड़ जाएगा आपको जब चपल करेंगे वो रेट ज्यादा आएगा चपल का फिर वो बिकनी मिश्किल हो जाती है द्यायर कि सीधा मैनिफेक्चर से लेंगे तो सर्विस भी ठीक मिलती है कोई शीट में दिक्कत आ जाती है ट्रेडरों से लोगे तो शीट अगर खराब आई तो पहली बात तो फो फोन ने उठाते हैं अगर उठा भी लिए तो फिर वो मैनिफेक्चर को बोलेगा वहां से उसको आएगा वह आपको भेजेगा उसमें टाइम खराब होता है रेट भी ज्यादा खर्चाब ज्यादा पड़ जाता है तो इसलिए सही बंदे का पहचान होने जरूरी है जो कर में एक दम ना भागी बहुत नुकसान कर लेंगे आप देखिए आराम से कौन कितना पुराना है कौन कितना अच्छा समझा रहा है कितमें कितना कॉन्फिडेंस हैं वो कैसा आप से आकर जाकर बेहेव करने वाला है ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है जब भी पाएगा आपको इससे काफी ज्यादा हेल्प होगी मशीन जब आप जो रॉमिटर करेंने जाओगे तो तो देख लेते हैं आज हमने क्या कैसी सिखा है सबसे पहले है कि जो भी आप शीट लेने जा रहे हो उसके जाईज होना चाहिए रीजनेबल होना चाहिए दूसरी ची अंदर कौन से नंबर के पैर बन रहे हैं यह भी बहुत जुरूरी है चाहिए के आठ के नो के किसके पैर बन रहे हैं आपको पूछना चाहिए और च्छटवी चीज जो है शीट को मोड करके देखे उसमें कितनी सिलवर टैयार यह नहीं आ रही है उसे क्वालिक आपको हर चीज का समान है हम लोग 50 साल से उपर हो चुका है हमारे पास एशिया वार्ड है हमारे पास क्वालिटी लेबर है हमारे पास नौलेज है हम पूरा अपने कस्टमर्स को पूरा सेयोग करते हैं उसको सही चीज देते हैं सही रेट पर देते हैं हमेशा सपोर्ट करते हैं औ हमारे कई कश्टमर बहुत बढ़िया कर रहे हैं स्लीपर बिजनस में और कई हमारे स्लीपर बिजनस में जो नहीं कर पा रहे हैं उनका पूरा सपोर्ट कर रहे हैं ताकि वो भी एक अच्छा काम शूरू कर पाएं तो आप हमसे आके जुड़िये आपको सही चीज दी जाएगी और बहुत जाइद रेट पर दी जाएगी और बहुत अच्छा आपका काम हमारे दर कराया जाएगा तो दोस्तों अगर आप हमसे बात करना चाते हैं तो हमारे नमबर्स यहां फ्लैश हो रहे होंगे नीचे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी होते हैं वो जाके देखिए और हमसे बात करिए किसी भी चीज़ की रिक्वार्मेंट के लिए आप कुछ पूछना है तो उस प सब्सक्राइब जुरूर कर देना आगे किस किस टाइप की वीडियो देखना चाते हो वो भी लिख सकते हो बाकी अपना ध्यान रखें टेक केर बाय बै दोस्तों